आपने भगवान श्री राम के वनवास की कहानियां तो बहुत सुनी होगी, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी हकीकत से रूबरू कराने जा रहे हैं। भगवान श्री राम ने वनवास के दौरान मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले में भी रात बिताई थी। उन्होंने ताप्ती नदी के नागझिरी घाट पर उनके पिता महाराज दशरथ का श्राद्ध कर रेत का शिवलिंग बनाया था, जिसकी पूजा अर्चना कर वह आगे की वनवास यात्रा के लिए निकले थे। इस स्थान का नाम श्री राम घाट पड़ा है। आज भी यहाँ पर लोग स्नान करने के लिए पहुँचते हैं और इस घाट पर रेत का शिवलिंग बनाकर पूजा अर्चना करते हैं। तापी पुराण कथा में भी इसका वर्णन किया गया है। जब Local eighteen की टीम ने महाराज नर्मदानंद गिरी से भगवान श्री राम के वनवास को लेकर चर्चा की तो उन्होंने बताया कि भगवान श्री राम वनवास के दौरान बुरहानपुर ताप्ती नदी के नागझिरी घाट पर रुके थे। उन्होंने ताप्ती नदी में स्नान कर अपने पिता महाराज दशरथ का यहाँ पर श्राद्ध कर रेत से शिवलिंग बनाकर पूजा अर्चना की, जिसके बाद आगे की यात्रा की थी। इसलिए इस स्थान का नाम श्री राम घाट पड़ा है। यहाँ पर मध्य प्रदेश महाराष्ट्र के श्रद्धालु ताप्ती नदी के नागझिरी घाट पर स्नान करने के साथ श्रद्धा पक्ष में अपने पितरों का श्राद्ध करने के लिए पहुँचते हैं। यहाँ पर श्राद्ध का विशेष महत्व है। इस स्थान पर श्राद्ध पक्ष में पितरों का श्राद्ध करने से अपने पितरों तृप्त होते हैं। इसका वर्णन ताप्ती पुराण कथा में भी किया गया है। सूर्यपुत्री मां ताप्ती नदी में भगवान श्री राम, लक्ष्मण और माता सीता ने स्नान किया था, इसलिए भी ताप्ती नदी में स्नान करने का विशेष महत्व माना जाता है। ताप्ती नदी में स्नान करने से कर्ज से मुक्ति मिलती है। ताप्ती नदी के नागझिरी घाट पर भी स्नान किया और क्या क्या किया था उन्होंने यहाँ
जब राम मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम लक्ष्मण जानकी जी यहाँ रुके थे तो प्रातःकाल में ताप्ती में स्नान किया, राम लक्ष्मण जानकी स्नान किया। स्नान करने के बाद यहाँ भगवान शिव की रेत की शिवलिंग स्थापना की, पूजन किया और उसके बाद अपने पिता महाराजा दशरथ जी का श्राद्ध किया। और ये सब विधि करने के बाद ताप्ती नदी को पार करके वहाँ से पंचवटी के लिए प्रस्थान किया है।
पर? यहाँ पर और अन्य लोग भी श्राद्ध करने के लिए आते हैं, विशेष महत्व रहता है,
लोग आते हैं ना, कितने आते हैं राज या नारगिरी घाट पे कितने श्राद्ध करने आते हैं, बहुत लोग आते हैं, विशेष महत्व है।
विशेष महत्व है इस घाट पे।